आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, GST Registration अब मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो जाएगा लेना। सर ऐसा क्यों कह रहे हो? आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, आपने पासपोर्ट ले रखा है या नहीं? और जब आप पासपोर्ट लेते हो तो आपको थोड़ी सी टेंशन होती है या नहीं? क्या आपने देखा है कि भाई बहुत सारे लोगों पर फर्जी पासपोर्ट है? आपने ऐसा नहीं देखा होगा, क्योंकि जब आप पासपोर्ट लेने जाते हो तो आपकी इतनी वेरिफिकेशन होती है कि जिससे कि फर्जी पासपोर्ट के चांसेस मिनिमम टू मिनिमम हो जाए। इसी तरीके से GST के अंदर भी GST के अंदर भी रजिस्ट्रेशन लेने के लिए पासपोर्ट की प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा। सर ऐसा क्यों कह रहे हो? और ये तो अभी गुजरात और पौंडीचेरी में, हमें क्यों डरा रहे हो? तुम्हें डरा इसलिए रहा हूँ क्योंकि ये बहुत जल्दी पूरे हिंदुस्तान में होने वाला है। जरा इस एडवाइजरी की सेकंड लास्ट लाइन पढ़ लो, जहां पर ये लिखा हुआ है कि भाई ये बहुत जल्दी, ये बहुत जल्दी पूरे स्टेट्स में, अदर स्टेट्स में होने वाला है। सर क्या होने वाला है, जरा इसे डिटेल में समझ लो। भाई जैसा कि तुम्हें पता है कि GST में ना फर्जी रजिस्ट्रेशन बहुत होते हैं, और ये जो फर्जी रजिस्ट्रेशन होते हैं गवर्नमेंट इस पर ज़्यादा कार्रवाई कर नहीं पाती, उनका रजिस्ट्रेशन बैक डेट से कैंसिल कर देती है। और जब ऑफिसर से बात करो तो कहते हैं कि भाई ये तो रजिस्ट्रेशन बैक डेट से कैंसिल हो गया, इससे तो कुछ रिकवरी नहीं हो रही, ऐसा करो रिसीवर को पकड़ो, रिसीवर से रिकवरी करो। अब गवर्नमेंट ने बड़ा सख्त हुई है, कितने सालों बाद, सात सालों बाद गवर्नमेंट सख्त हुई है, छः सालों बाद गवर्नमेंट सख्त हुई है, कह रही है कि हम रजिस्ट्रेशन देंगे ही नहीं। और उसकी पहल गुजरात और पौंडीचेरी ने करी है, और बहुत जल्दी बहुत जल्दी यूपी, बिहार, दिल्ली में एप्लीकेबल होने वाला है। आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि ये वाला प्रोसेस दिल्ली, बिहार, यूपी में एप्लीकेबल होना चाहिए या नहीं। सर होने क्या जा रहा है जरा समझो। जब आप रजिस्ट्रेशन की एप्लीकेशन फाइल करते हो, जो होती है हमारी आर ई जी जीरो वन में, जब आप रजिस्ट्रेशन की एप्लीकेशन फाइल करते हो आर ई जी जीरो वन में, तो उसके बाद वो आपसे कहता है भाई आधार ऑथेंटिकेट करा लो। लेकिन अब होगा क्या, अब होगा क्या, अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो उसके बाद जैसे ही आप आर ई जी जीरो वन भरोगे, जैसे ही आप आर ई जी जीरो वन भरोगे तो आपके पास ईमेल आएगी। ईमेल पर दो में से एक चीज़ हो सकती है, ईमेल में दो में से एक चीज़ आ सकती है, या तो आएगी a link for OTP Aadhaar authentication. अगर आपके पास आ जाए a link for OTP Aadhaar based authentication तो लड्डू बांट देना, क्योंकि तुम्हारे को पासपोर्ट ऑफिस की तरह जा GSK ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है। तुमने आधार ऑथेंटिकेशन कराया, तुम्हारा काम हो गया, तुम्हें कोई दिक्कत नहीं। और ये वाला सिस्टम ऑलरेडी पौंडीचेरी में 30 अगस्त से चल रहा है, गुजरात में 7 नवंबर से चल रहा है, दिल्ली में, बिहार में, यूपी में जल्दी आने वाला है। अगर किसी को रजिस्ट्रेशन लेना है तो अभी ले लो, बाद में रजिस्ट्रेशन की फीस भी बढ़ जाएगी। ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं, जरा समझो। क्योंकि इन्होंने बोला है कि आपकी ईमेल पे या तो या तो क्या होगा, एक लिंक आएगा ओटीपी बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन, लेकिन लेकिन अगर तुम्हारे डेटाबेस से यह पता लगा कि तुमने पहले रजिस्ट्रेशन कैंसिल करा रखा है या तुम संदिग्ध व्यक्ति हो, तुम्हारे को GST Registration देना मतलब बोकस आईटीसी को इनवाइट करना है, तो वो ओटीपी बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन आपके मोबाइल पर, आपकी ईमेल आईडी पर नहीं भेजेंगे। तो सर फिर क्या करेंगे भाई, आपको भेजेंगे a link for booking and appointment. तुम्हारे पास एक लिंक आएगा कि भाई आप ऐसा करो, आप अपने सारे पेपर लेकर GST suvidha kendra आ जाओ और बताओ किस समय बुलाएं आपको। साढ़े दस बजे का अपॉइंटमेंट दे दें, पच्चीस तारीख का अपॉइंटमेंट दे दे, और आपको वो अपॉइंटमेंट बुक करके, ठीक है ना, आपको वो अपॉइंटमेंट बुक करके अपने सारे पेपर लेकर, ठीक है, वहां पर जाना पड़ेगा। क्या सर हर केस में जाना पड़ेगा? नहीं, अगर आपके पास आधार बेस्ड ऑथेंटिकेशन लिंक आ गया तब नहीं जाना। अगर आप पे आ गया कि भाई हमारे पास तो अपॉइंटमेंट है, ठीक है ना, अपॉइंटमेंट बुक करके जाना है, तभी आपको जाना है। अदरवाइज जो बाकी लोग होंगे उन्हें जो थ्री ए है उसके हिसाब से जो नॉर्मल रजिस्ट्रेशन है उसमें करना पड़ेगा। और अगर आपके पास आया कि भाई आपको C S K G S K office जाना है, तब आपको वहाँ पर जाना पड़ेगा, ठीक है ना जी। फिर वहाँ पर जाने के बाद होगा क्या भाई, आपको जो मेल आई है उसकी एक हार्ड कॉपी लेकर जानी है, ठीक है ना, आपको अपना आधार कार्ड लेके जाना है, आधार नंबर लेके जाना है, और जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है, जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है मतलब कि जो बिजली का बिल आप अटैच कर रहे हो, जो रेंट एग्रीमेंट अटैच कर रहे हो, वो सारे के सारे वहाँ पर लेकर जाने। और वहीं पर तुम्हारा बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे जैसे पासपोर्ट ऑफिस में होते हैं। और यहाँ पर इस बात को ध्यान रखना, अब तुम सोचो कि ऐसा करूँगा भाई मैं ना अपने सीए साहब को भेज दूंगा, अपने एडवोकेट साहब को भेज दूंगा, अकाउंटेंट को भेज दूंगा, नहीं, वहाँ पर जो व्यक्ति रजिस्ट्रेशन ले रहा होगा उसी व्यक्ति को जाना होगा। अगर कोई कंपनी का डायरेक्टर है, कंपनी का केस है तो उसमें डायरेक्टर जाएगा, पार्टनरशिप फर्म है तो पार्टनर जाएगा। और जब अपॉइंटमेंट लेने के बाद वहाँ चले जाओगे, ठीक है, उसके बाद ही आपका A R N number generate होगा, ए आर एन नंबर उसके बाद ही जनरेट होगा। तो भैया अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ <clears throat> कि क्या ये प्रोसेस पूरे इंडिया में होना चाहिए या नहीं।
अगर ये प्रोसेस हो गया, इससे भ्रष्टाचार कम होगा या ज़्यादा होगा, ये बताओ। रजिस्ट्रेशन लेने में आसानी होगी या दिक्कत होगी, ठीक है ना। क्या पता ये सब लोगों को ही कह दे कि भाई चलो तुम अपने पेपर लेकर आओ, GST suvidha kendra में जाओ। और अगर GST suvidha kendra पासपोर्ट ऑफिस की तरह हुआ तब तो बल्ले बल्ले हो जाएगी, क्योंकि भाई पासपोर्ट ऑफिस में तो मैंने कहीं पर भी भ्रष्टाचार नहीं देखा, ठीक है ना, लेकिन GST ऑफिस में अमूमन हमें देखने को मिलता है। तो क्या वो जो पासपोर्ट ऑफिस की तरह बना रहे हैं GST ऑफिस, मतलब कि GST suvidha kendra, वो कैसा होगा? अगर आपको ये जानना है तो गुजरात एक बार होके आओ, एक बार पौंडीचेरी होके आओ जहां पर ये सिस्टम चल रहा है। लेकिन दिल्ली दूर नहीं है, यूपी दूर नहीं है, बिहार दूर नहीं है। जैसे ही इन्हें यहाँ पर पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे, ये लोग यहाँ पर भी इसे परफॉर्म करेंगे। तो अगर आपका क्लाइंट आपसे कह रहा है रजिस्ट्रेशन लेने की सोच रहे हो, उससे कहते ले ले भाई अभी, पता चले बाद में दिक्कत हो जाए, पता चले बाद में दिक्कत हो जाए। आपको कैसी लगी है एडवाइजरी, फटाफट से हमें चैट बॉक्स में लिखकर बताओ, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। और हाँ, दिवाली के ऑफर हमारे ऐप पर चल रहे हैं, ऐप को डाउनलोड करो, नॉलेज बढ़ाओ, डिस्काउंट के मजे लो। और एक पावरफुल वेबिनार रख रहे हैं कि GST और इनकम टैक्स में अपनी प्रैक्टिस कैसे ग्रो करें, प्रैक्टिस करते समय तुम्हें क्या-क्या दिक्कत आ रही है। तो अगर आपने इस वेबिनार में अभी तक ज्वाइन नहीं करा है तो फटाफट से इस वेबिनार को ज्वाइन कर लीजिए या एनुअल वेबिनार को ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें पूरे साल के वेबिनार आपको फ्री मिलते हैं। वीडियो देखने के लिए, इतना सारा प्यार देने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.